आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cryptocurrency events के बारे में, कौन कौन से इवेंट्स किस किस मंथ के अंदर होंगे और इन इवेंट्स से क्या कुछ इंपैक्ट पड़ेगा crypto market में, सारी चीजें अच्छे समझेंगे। क्योंकि जैसे जैसे जब जब ये इवेंट्स हुए हैं मैं आपको थोड़ा पीछे भी लेके चलूंगा और शायद आप सब चीजें समझ जाओगे, और जरूरी नहीं है कि आगे भी ऐसा हो, ठीक है। अगर आप 2021 में चलते हैं, पहले 2021 में आपको लेके चलते हैं, वहां भी कुछ उस टाइम भी कुछ इवेंट्स हुए थे। पिछले साल भी जो है मार्केट क्रैश हुआ था मई के अंदर, मई, जून, जुलाई, ये कुछ ऐसे मंथ थे जहां मार्केट बिल्कुल भी सिचुएशन मार्केट की अच्छी नहीं थी। लेकिन जुलाई के अंदर the B word event हुआ जिसमें इलॉन मस्क, कैथी वुड और जैक डोर्सी जो Twitter के फॉर्मर सीईओ थे, और कहीं ना कहीं इनके इस इवेंट के बाद, इस कन्वर्सेशन के बाद मार्केट के अंदर काफी अच्छी ग्रीनरी आई, धीरे धीरे ग्रीनरी आना स्टार्ट हुई। उसके बाद अक्टूबर के अंदर फिर से क्रिप्टो एक्सपो इवेंट आया और अक्टूबर में कहीं ना कहीं मार्केट ने बहुत अच्छा मूव किया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जब जब इवेंट्स हुए हैं पॉजिटिविटी मार्केट के अंदर आई है, चाहे सिचुएशन जो चल रही हो। लेकिन इस बार एक सबसे बड़ी सिचुएशन रशिया यूक्रेन वॉर की भी है, उसके साथ साथ बाकी सिचुएशंस का इतना इंपैक्ट मार्केट के ऊपर नहीं पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा इंपैक्ट हम कह सकते हैं, नेगेटिविटी पड़ सकती है। लेकिन इस बार जो इवेंट्स है वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इवेंट्स हैं, बहुत आप देखोगे मार्च के अंदर, इसके बाद अप्रैल में भी है, मई में भी है और जून में भी है, इतने सारे इवेंट्स होने वाले हैं। तो अगले 3-4 महीने में मार्केट कहां जा सकता है? क्या बिटकॉइन 1 लाख पे जाने की तैयारी कर रहा है, 1 लाख डॉलर पे? और अगर बिटकॉइन 1 लाख डॉलर पे जाएगा तो फिर आप खुद समझ सकते हो कहां तक मार्केट पहुंचेगा, क्योंकि अप्रैल से Q2 का भी जो टाइम है वो स्टार्ट हो जाएगा और Q2 के अंदर मार्केट किस तरह से मूव करेगा, क्या कुछ रहेगा। पहले इवेंट्स की डिटेल दे देता हूं आपको। आपको सारे इवेंट्स की डिटेल हमने ऑलरेडी बताई है, आपको टेलीग्राम पे भी हमने अपडेट किया, अगर आपने उसको ज्वाइन नहीं किया तो वहां भी आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको भी ज्वाइन कर लेना। अक्टूबर में जो क्रिप्टो एक्सपो हुआ था वही एक्सपो फिर से होने वाला है 16 और 17 मार्च को। उसके बाद ब्लॉकचेन वीक है Binance का इसी मार्च मंथ के अंदर 6 to 9 अप्रैल। अप्रैल में है बिटकॉइन को लेकर एक बहुत बड़ा इवेंट, बिटकॉइन 2022 इस इवेंट का नाम है, और उसके अंदर भी बहुत सारे बड़े बड़े एनालिस्ट, बड़े बड़े स्पीकर्स, बड़े बड़े जो एक्सचेंज से जुड़े हुए लोग हैं, मतलब बहुत सारे लोग वहां पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं, ठीक है। ठीक ऐसे ही क्रिप्टो एक्सपो में भी ऐसे होने वाला है। Binance ब्लॉकचेन में जितने भी इवेंट बता रहा हूं मैं आपको, एक बड़े लेवल्स के इवेंट है, कोई स्मॉल इवेंट आपको नहीं बता रहा हूं। इसके बाद मई में अगर आप जाओगे तो वहां पे भी परमिशन लेस इवेंट होने वाला है, उसका नाम परमिशन लेस है, वहां भी बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं उस इवेंट में, और उसकी भी अपडेट हमने आपको दी थी कब से वो इवेंट होगा। इसके बाद जून में फिर से 16 और 17 जून को फिर से जो है यहाँ पे क्रिप्टो एक्सपो होने वाला है। तो अप्रैल मार्च में इवेंट्स, अप्रैल में इवेंट्स, इसके बाद अगर आप देखो मई में इवेंट और जून में इवेंट, 3-4 महीने जो भी हैं इवेंट्स की बहार आ रही है और ये cryptocurrency events की बहार मुझे जहां तक लगता है बहुत पॉजिटिविटी लेके आने वाली है। ये टाइम है अभी जो आपको करेंसीज के प्राइस मिल रहे हैं एक अच्छे प्राइस पे मिल रही हैं, ठीक है। आप थोड़ा वेट करें, जैसे जैसे आपको लगेगा हम आपको अपडेट करेंगे कि मार्केट का मोमेंटम थोड़ा दिख रहा है, हाँ भाई, और ये कहीं ना कहीं इवेंट्स पॉजिटिविटी लेके आ सकते हैं और पहले भी लेके आए हैं, ठीक है। और मैं ये नहीं कह रहा कि हर बार ऐसी सिचुएशंस होंगी, लेकिन पिछली बार के इवेंट्स अगर हम देखें तो पिछली बार ज़्यादा इवेंट्स भी नहीं थे और इस बार जो इवेंट्स हैं वो बैक टू बैक इवेंट्स हो रहे हैं और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं इन सभी इवेंट से। हम कहते हैं crypto market के लिए कोई गुड न्यूज़ आनी चाहिए, है ना। हम गुड न्यूज़ की बात करते हैं, बैड न्यूज़ आती है तो crypto market पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। गुड न्यूज़ के लिए क्या, यही गुड न्यूज़ सबसे बड़ी है। तो गुड न्यूज़ का एक तरह से आप कह सकते हो पूरा यहाँ पे ग्रुप आप देख सकते हो, पूरा इवेंट इवेंट है और ये इवेंट गुड न्यूज़ साथ के साथ पॉजिटिविटी crypto market के अंदर लाएंगे। और जो सिचुएशन हम 3-4 महीने से देख रहे हैं वो अब यहाँ पे सिचुएशन आपको छटती हुई हटती हुई दिखेगी, ठीक है। तो यही कुछ चीजें थी cryptocurrency events की बहार लगी हुई है, सारी अपडेट्स हमने टेलीग्राम पे की हैं, आगे भी करते रहेंगे और जो आगे अपडेट रहेगा इन इवेंट्स को लेके, मार्केट के मोमेंटम को लेके, सब अपडेट आपके साथ करते रहेंगे। I hope इस वीडियो में आप सारी चीजें समझ गए होंगे और इन इवेंट्स पे भी आप नजर रखें, मार्केट पे भी नजर रखें। अगले 3-4 महीने में मार्केट अच्छा मूव हमको करता हुआ दिख सकता है। अगले 3-4 महीने इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हर महीने इवेंट्स हैं, ठीक है, और यहाँ पे मार्केट अभी से ही मूव करना शुरू कर सकता है, मतलब मार्च में भी हो सकता है, अप्रैल में भी हो सकता है, ठीक है। बस यही कुछ चीजें थी cryptocurrency market, cryptocurrency events को लेके। I hope इस वीडियो में आप सारी चीजें समझ गए होंगे और ये इवेंट्स भी कहीं ना कहीं गेम चेंजर का काम करते हैं मार्केट के लिए, ठीक है। तो I hope इस वीडियो में आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी। वीडियो अगर पसंद आया, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस जरूर कर लेना ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपके फोन तक पहुंचते रहें।